ओ माय गॉड, कैसा गाँव है ये। मैं तो थक गया इस गाँव में। गलियाँ भी नहीं समझ में आ रही हैं कि इसकी गलियाँ कैसी हैं। किधर से दरवाज़ा है तो किधर से पिछवार। मेरे तो कुछ समझ में आ ही नहीं रहा, ना कोई दिखाई पड़ रहा है। जैसे भाँग की गोली खा के सोए हुए हैं सारी, नींद में है सारी, कोई इधर उधर दिख ही नहीं रहा है। पहले तो बुला लेंगे, डॉक्टर साहब घर आ जाओ, हमारे ये बीमार हैं, हमारे वो बीमार हैं। उसके बाद मोबाइल पता नहीं किस तहखाने में रख देंगे, स्विच ऑफ़ और कर लेंगे। डॉक्टर साहब इनके नौकर लगे हुए हैं ना। अरे हमारी फ़ीस क्या कम है? ये लोग मुझे सस्ता समझ के बुलाते हैं और ऊपर से परेशान करते हैं। क्या करूँ, हमारा भी बिज़नेस इतना चल नहीं रहा है, इसलिए इन लोगों की सुन रहा हूँ। नहीं तो इनको तो मैं पूछूँ ना। बताओ इसको, निरहुआ को। इसने फ़ोन कर दिया कि डॉक्टर साहब घर आ जाना, हमारे यहाँ बीमार है, मरीज़ है। अब डॉक्टर साहब चले हैं, मुश्किल से आधा किलोमीटर चौराहा है, वहाँ से आने में डॉक्टर साहब को कितना मिनट लगेगा? लेकिन तब से डेढ़ घंटा हो गया मुझे गाँव का चक्कर काटते काटते। निरहुआ का घर हमें अभी तक मिला नहीं है और ना कोई ऐसा आदमी मिला जो मुझे निरहु घर पहुँचा दे। अरे आप डॉक्टर साहब हैं क्या? हाँ भैया हम ही हैं, बताओ। हमें निरहु के घर जाना है, उनकी माता बीमार है, उनको देखने जाना है। अच्छा आवा आवा आवा, हम चला दिखाई थी आपका। आ गया निरहु का घर? हाँ डॉक्टर साहब, हम ही निरहु वही, या हमार माता बीमार ही देखा इनका। तुम निरहु हो जो यहाँ लेके आए हो? निरहु की माता बीमार है, मैंने ये बोला। हाँ डॉक्टर साहब, हम ही निरहु है, हम ही डॉक्टर का फ़ोन के रहन या हमार माता हाँ यही बीमार ही, काल से खात पियत ना ना, कोयर भूसा छोड़े हैं, पानी दाना छोड़े हैं। तुमको मैं जानवरों का डॉक्टर दिखता हूँ, हैं? तुम्हें नहीं दिखाई पड़ा मैं किसका डॉक्टर हूँ? मुझे निरहु ने फ़ोन किया था कि उनकी माता जी बीमार हैं। अरे डॉक्टर साहब, आपका गलत फहमी भय हुई। हम निरहु आई, हमारी ये माता ही, इनका हम माता मानी थी। गौ माता संसार जाना था, अतरो नाई पढ़ा लिखा हा तू। तुम तो मुझे पढ़े लिखे दिखाई देते हो, लेकिन सही कहा गया है, पढ़े लिखों को समझाना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। एक बात बताओ, इस गाँव में कोई और दूसरा निरहु है कि नहीं? हाँ हाँ हमरे पिछवारवा एक जने और निरहु वहाँ, उन्हों के अम्मा हाँ, उनके माई हम गाय नहीं पाले हैं, भैंस पाले हैं। क्या उन्होंने मुझे भैंस को देखने के लिए बुलाया है? हो सकता है वह अपने मम्मी का देखता, अपने माई का देखता बुलाए हो। कहा उनके अम्मा बहुत बीमार रहा थी, तो आपका चला हम वहां तक पहुंचाए दे थी। गलती हो गए, हम ना समझ पाए, हम डॉक्टर का फ़ोन किए रहने, हमार गैया बीमार रही, हम इनका डॉक्टर साहब माता समझी थी।
ठीक है, इतने गनीमत है, कोनो बात ही ना, ले चलो हमें पहुंचाए तो दो वहां तक।
अरे निरहुआ, हाय हाय, जियरा निकरा जात है। कब आए तो डॉक्टरवा? चला गए होते ऐसे निमहुर काटू लाए आए होते बुलाए के, साइकिलिया बैठाए लाए होते। कहाँ से आवत है, कितनी दूर होइगा चौराहवा, डेढ़ दुई घंटा होइगा, हमार आँख पिराए लाग, बहुत दर्द है दहिया में, अब नाई बर्दाश्त है बेटवा, जा देख आवत है कि नाई।
सबर करा अम्मा सबर, आवत हुई है डॉक्टर साहब, वहू क्लिनिको पर उनके मरीज हुई है ना, उनका सबका देख के तब आवत हैं। यह डॉक्टर साहब निरहू भैया यह बाटे और निरहू भैया का अम्मा यह बीमार ही। निरहू भैया गलती से डॉक्टर साहब हमारे घरे चला गए, रास्ता में हम खड़ा रहा अगोरत रहन, काल से हमार गऊ माता बीमार रही थी, ये कहें आवत रहे वारिस, कहें हम निरहू के यहाँ जाते ही उनके माता बीमार ही, तो हम कहें यह बाटी हमार माता दिखाएं तो ये कहा था हम तुका जानवर का डॉक्टर लागत ही। अब का बताई भैया, हमारो न है, है जाना था बुलावे वाला। अच्छा अच्छा, गलत फहमी के शिकार हो गए, कौनो बात ही नहीं ना, आई गए मंजिल तक, वह बहुत है। डॉक्टर साहब अम्मा के बहुत दर्द उठा है, देखा का भावा है। माता जी का भावा है तुमका?
अरे भैया राम लाग हाँ, और कुछ ना, न खाए पिए पाई न पी पाई, जवन खाई उल्टी हो जाए, दिया पिराए, गोड़ पा भारी भारी लागत है, धाई ना मिला जनात है, जात बांधा है गोड़वा में हमरे।
ये आपका कितना दिन से ही हाल है माता जी?
डेढ़ दो महीना तो होइन गया भैया।
तो निरहू भैया आपके घर खुशखबरी आने वाली है। डॉक्टर साहब हम समझे ना किस खुशखबरी की बात आप करत हैं। आपके माता जी जो ना है आपका दूसर भाई बहन दे वाली हैं, यानी माँ बने वाली हैं। अरे डॉक्टर साहब का बकवास करता है? अम्मा कुमार तुम्हें दिखाती है, इतनी उम्र में क्या हुआ औरत माँ बना था? आए, बात तो तोहरो ठीक ही है निरहू भैया। अरे हम कौनो गलत नस पकड़ी ले रहन। आए, अरे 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 माता जी संभर के चला फिरा, तुहार तो बीपी बहुत हाई है माता जी। अरे निरहू भैया अकेले मावा तुझसे कुछ बात करे है। अच्छा रुका निरहू भैया, एक बात और पूछा। माता जी आपका आंखी से धुंधला दिखाई पड़ा था? हाँ भैया, हमें तो दो तीन साल से आंखी से कम दिखाई पड़ा था। तो निरहू भैया माता जी का साग खवावा, पालक, बथुई, सरसों और करेमुआ हो सका तो खवावा, जितना पानी में रहे वाली चीज खवावा उसे रोशनी बढ़ जाए। एका कैसे प्रूफ कर देबे जब तुम्हें ही ना पता लागत है सत्तर साल के बुढ़िया के हाथ पकड़ के कहा था माँ बने वाली है, तो हम कैसे मान ही रही कि तू साग खवाए से आंखी की रोशनी बढ़ जाए?
एक बात सुना निरहू भैया, नि झोला छाप ना समझा हमका। गाय भैंस साग पात खाती कि ना खाती? खाती ना? उनका कबो चश्मा लगाए देखे? हाँ, साग पात खा, आँखी की रोशनी बढ़े, माता जी का खवावा। चला ई बात तोहार मानेन, और बतावा अकेले में का बतावे जाता हा? तू तो हमार मूडे खराब कर दिया, दवाई का कराया आया, तू तो हमें लागत है पागल बनाए के जावे। देखा निरहू भैया, अम्मा का बीपी बहुत हाई है, तो अम्मा का छाछ लस्सी माठा पियावत है जौन का पियौबे करा। आ, अम्मा के पूरा पूरा लक्षण माता जी माँ बने वाला है, तो ये का टेस्ट इनका प्रेगनेंसी का कराइला। भाग जाया सार ना तोहार अब्बे हम सारी डॉक्टरी यहीं उतार के धैले सार कौने स्कूल में पढ़ा हा, शर्म ना लागत है झोलाछाप डॉक्टर सार नीम हकीम खतरे जान। इनका तरह ना समझ पड़ता है कि बुढ़ापे में बीपी हाई लो होत रहा है, पतोहन के ऊपर बेटवन के ऊपर रिसियात हमारे तो का बीपी हाई लो होत है। बीपी हाई होए के मतलब ये माँ बनाए के चक्कर बतावत हाँ। सत्तर साल में हमार महतारी फिर से महतारी चला जाना जो गंजा तकलवा हतार फोर के धई दिए भाई।
रुका दहिजरू पूत रुका, आज तुम्हें बताई थी हमारे चरित्र पा तू उंगली उठावत हा, आज तक क्यों कहना पाई। आज तुम्हें हम अब्बे रंगे दे थी भगवती गाड़ू नदी गाड़ू, ये डॉक्टरी पढ़े इनका मौती आवे, इनका तरी वकील ना ने तार तारे दुकान पर के जात होए रे, भाग यहाँ से।
तू शांति रहा अम्मा, तोहार यह स्वभाव आए, आज जोन बीपी हाई भा है, तू घर में दिन भर चर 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 करत हुआ है आए, कौनो बात ही ना ना, अब्बा इनका सार का हम ही धोए दे थी ढंग से। भाग यहाँ से, भाग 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 भाग। तनिका उम्र समय दिए के ना सार प्रेगनेंसी टेस्ट कराऊबा आवा तोहरे मेहरारू और लड़का करा दी तोहरे महतारी सार, नहीं कि हमरे माई का आए के बुढ़ापे मुंह लगावत है। चल यहाँ से। भैया देखा था ना कम पढ़ा लिखा डॉक्टर से इलाज करावे का नतीजा। अब चला अम्मा तुम्हें अस्पताल में दिखाए के लइबे, हम ना बुलाए के लाउब कौनो झोलाछाप डॉक्टर।